दोस्तों, अभी आप देख रहे हैं इफ फंक्शन का एग्जाम्पल नंबर सेवन। यहाँ पर देखें, टेबल हमने एक बना कर रखा है। सबसे पहले नेम के अंतर्गत कुछ स्टूडेंट का नाम दिया हुआ है, उसके बाद उनका ऑब्टेन मार्क है, ऑब्टेन मार्क उसके नीचे सबका दिया गया है। उसके बाद हम मैक्सिमम मार्क्स 600, उसके बाद हमको निकालना है परसेंटेज, साथ ही साथ हमें निकालना है रिजल्ट, उसके बाद डिवीजन और उसके बाद से ग्रेड। सब कुछ करना है हमें इफ फंक्शन की मदद से। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि रिजल्ट, डिवीजन, ग्रेड और परसेंटेज कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले परसेंटेज वाले सेल के नीचे वाले सेल को क्लिक करेंगे, क्योंकि यहीं पर हमको परसेंटेज निकाल कर दिखाना है। अब दोस्तों परसेंटेज निकालना है तो बहुत ही आसान इसका फार्मूला है। आपको इक्वल साइन लगाना है, उसके बाद से टोटल वाले सेल एड्रेस को सिलेक्ट कर लेना है, मीन्स ऑब्टेन मार्क जो कि उसने पाया है। उसके बाद से डिवाइड कर देना है जितना उसका विषय है। छह विषय है तो यहाँ पे छह लगा देंगे, यदि सात होगा सात विषय होगा तो सात, आठ होगा तो आठ, जितना उसका विषय होगा टोटल उतना हम यहाँ पर टाइप कर लेंगे। तो इसने 600 में से टोटल पाया है 525 और 600 का मतलब है छह विषय, क्योंकि प्रत्येक विषय में 100-100 अंक होते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे टाइप करा सिक्स और एंटर की प्रेस करेंगे, यहाँ पे परसेंटेज निकल कर आ जाएगा। इसी फार्मूले को नीचे तक अप्लाई करना है तो बीच में क्लिक करिए, नीचे की तरफ स्क्रॉल करिए, कंट्रोल के साथ डी की प्रेस करिए, सबका परसेंटेज यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देख रहे होंगे कई लोगों का दशमलव वाली वैल्यू कुछ ज्यादा ही हो गई है, तो यहाँ से आप कम और ज्यादा भी कर सकते हैं। देखिए हमने एक ही बार यहाँ पे शॉर्ट कर दिया, दो अंकों में यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, और अगर जो आपको कम करना हो तो यहाँ पर आप क्लिक करके कम कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कम हो गया, और कम करना चाहते हैं तो और कम कर सकते हैं। चलिए दो अंक पे रहने देते हैं, अच्छा है। तो हमने सबका परसेंटेज निकाल कर आपको यहाँ पर दिखा दिया। एक बार और समझ लीजिए क्या करना है। टोटल वाले को सेलेक्ट करना है, सबसे पहले इक्वल साइन लगाना है, उसके बाद टोटल वाले को सेलेक्ट करना है, डिवाइड करना है जितना उसका सब्जेक्ट है उतने से, और एंटर की प्रेस करना है, परसेंटेज निकल जाएगा। अब दोस्तों हमको इसका रिजल्ट निकालना है कि यह पास है कि फेल है। तो रिजल्ट लगाने के लिए सबसे पहले आपको उस सेल एड्रेस को सेलेक्ट करना है जहां पर आपको आंसर चाहिए, तो हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद इक्वल का साइन लगाएंगे, टाइप करेंगे इफ, टैब की प्रेस करेंगे ताकि फंक्शन पूरा हो जाए और ओपन पैरेंथेसिस भी आ जाए। उसके बाद से परसेंटेज वाले सेल एड्रेस को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद अब लेस देन लगाना है और टाइप करना है 33। अगर जो परसेंटेज हो इसका कम 33 से तो कामा लगाएंगे, डबल कोटेशन में टाइप करेंगे फेल, डबल कोटेशन क्लोज करेंगे, कामा लगाएंगे और डबल कोटेशन में टाइप करेंगे पास।
और क्लोज पैरेंथेसिस और एंटर की प्रेस करेंगे। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे आंसर आपके सामने आ जाएगा। देखिए आंसर आ रहा है पास, क्योंकि यह तैंतीस से अधिक है। अब यहाँ पर इसे फिल हैंडल बटन को क्लिक करके नीचे की तरफ़ स्क्रॉल कर देंगे तो देखिए संभवतः यहाँ पर सब लोग पास हैं। इसी में किसी का अंक कम करके आप देख सकते हैं, वह बंदा फेल हो जाएगा। चलिए रामू को हंड्रेड रखते हैं। तो देखिए सोलह दशमलव छह सात परसेंट ही अंक प्राप्त किए हैं, चूँकि यह फेल है। कंट्रोल जेड करके वापस कर देते हैं, ऐसे ही सबको आप चेक कर सकते हैं आसानी से। अब दोस्तों हमको डिवीज़न निकालना है। अभी आपने देखा हमने परसेंटेज निकाला, रिज़ल्ट निकाला, अब हम डिवीज़न निकाल लेते हैं। तो डिवीज़न के नीचे वाले सेल एड्रेस को सिलेक्ट करेंगे, टाइप करेंगे इक्वल, उसके बाद इफ टाइप की प्रेस करेंगे। उसके बाद परसेंटेज वाले सेल को क्लिक करेंगे, जिसमें पहले स्टूडेंट का परसेंटेज वैल्यू आया हो, उसके बाद लगाएँगे ग्रेटर देन और उसके बाद इक्वल। मीन्स कि यदि परसेंटेज वाली वैल्यू बड़ा हो या बराबर हो 60 के, उसके आगे हम टाइप करेंगे 60। अगर जो बड़ा हो तो कामा लगाएँगे, डबल कोटेशन में टाइप करेंगे फ़र्स्ट और डबल कोटेशन यहाँ पर क्लोज कर देंगे। एक बार फिर समझ लीजिए, परसेंटेज वाली वैल्यू यदि बड़ा हो या बराबर हो 60 के तो उसका डिवीज़न होगा फ़र्स्ट। पुनः कामा लगाएँगे और टाइप करेंगे इफ, टाइप की प्रेस करेंगे ओपन पैरेंथेसिस के लिए सेल एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे दोबारा परसेंटेज वाले को, क्योंकि इसी के आधार पर हम निकाल रहे हैं। ग्रेटर देन या इक्वल हो 45 के तो कामा लगाएँगे, डबल कोटेशन में टाइप करेंगे सेकंड, डबल कोटेशन को क्लोज करेंगे, कामा लगाएँगे, पुनः टाइप करेंगे इफ, टैब की प्रेस करेंगे और उस सेल एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे, लेकिन अब सेलेक्ट नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पर ओवरलैप हो रहा है, तो उस सेल का एड्रेस ही टाइप कर लेंगे। तो डी सतासी ग्रेटर देन इक्वल तैतीस, तो कामा लगाएँगे और डबल कोटेशन में यहाँ पे टाइप करेंगे थर्ड। अगर जो आप फ़ंक्शन या किसी भी चीज़ के अंत में आ चुके हो तो उसका तुरंत रिज़ल्ट यहीं पर आपको दे देना है। तो अब आपको 33 से आगे कुछ नहीं चाहिए, तो कामा लगाइए और डबल कोटेशन में टाइप कर लीजिए फेल, और यहाँ पे डबल कोटेशन को क्लोज करने के बाद जितनी बार इफ़ को शुरू किया है उतनी बार क्लोज पैरेंथेसिस से यहाँ पर क्लोज कर दीजिए। अब एक बार फार्मूले या फ़ंक्शन को टोटल सही से देख जाइए। सबसे पहले इक्वल और इफ़, क्योंकि इक्वल फ़ंक्शन चलाना है और इफ फ़ंक्शन का नाम है ओपन पैरेंथेसिस डी एटी सेवन, इसके अंतर्गत जो भी वैल्यू हो यदि बराबर हो या बड़ी हो 60 के तो फ़र्स्ट आना चाहिए। यदि उसी के अंतर्गत अगर जो बराबर हो या बड़ी हो 45 के तो सेकंड, और यदि बराबर हो या बड़ी हो 33 के तो थर्ड, और उससे कम हुआ तो फेल। फाइनली हमने फ़ंक्शन को टाइप कर लिया है, अब एंटर की प्रेस करना है। जैसा ही एंटर की हमने प्रेस करा, देखिए इसका रिज़ल्ट यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है फ़र्स्ट। इसी को नीचे तक आपको अप्लाई करना है तो फिल हैंडल बटन को क्लिक करिए और नीचे की तरफ़ स्क्रॉल करिए, आंसर आपके सामने आ जाएगा। देखिए यहाँ पर यह 60 से तीनों यहाँ तक देखें तो सभी लोग 60 हैं या 60 से अधिक है, इसलिए इनको फ़र्स्ट, और देखिए यहाँ पे तिरपन इसलिए सेकंड, यहाँ पे छियालीस सेकंड, और ये 40 यानी कि 45 से कम है इसलिए थर्ड, और यहाँ पर फिर देखें 60 से अधिक है तो फ़र्स्ट, और यह अंठावन साठ से कम है और 45 से अधिक है इसलिए सेकंड। तो आसानी से आप यहाँ पर डिवीज़न भी निकाल लेंगे। अब दोस्तों अगर जो ग्रेडिंग व्यवस्था हो ए बी सी डी में आपको ग्रेड के हिसाब से निकालना हो तो वो कैसे निकालेंगे, चलिए हम सीख लेते हैं। ग्रेड के लिए भी सेम यही वाला फार्मूला आपको अप्लाई करना है, उसमें ज़्यादा चेंजिंग नहीं करनी है। ध्यान से समझना है, जो कुछ है एज it is रखना है। जहाँ पर यह फ़र्स्ट सेकेंड थर्ड फेल जो कुछ भी आपने टाइप करा है, यहाँ पर आपको ए बी सी डी दे देना है। चलिए देखते हैं कैसे। अगर जो आप किसी दूसरे वाले सेल का फ़ंक्शन या फार्मूला को कॉपी करना चाहते हैं तो उसे डबल क्लिक करें, वो एडिट हो जाएगा। इन सबको आप सेलेक्ट करें और उस पर राइट क्लिक करके कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद जहाँ आप चाहते हैं वहाँ पर डबल क्लिक करें, राइट क्लिक करें, पेस्ट को क्लिक करें, वो फ़ंक्शन वहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। अब उसे डबल क्लिक करके एडिट कर लें और जहाँ जहाँ पर भी आपको चेंजिंग चाहिए वहाँ वहाँ पर आप चेंजिंग कर लीजिए। तो फ़िलहाल हमको ग्रेडिंग के अकॉर्डिंग चलना है, चलिए देख लेते हैं ग्रेड किस हिसाब से हमको देना है। तो ग्रेडिंग हमको दोस्तों दो ही देना है। यदि ये वाला सेल बराबर हो या बड़ा हो 80 के, तो यहाँ पर हम फ़र्स्ट की जगह पर देंगे उसे ए ग्रेड। ध्यान रहे दोस्तों, हम ग्रेडिंग व्यवस्था लगा रहे हैं और साथ ही साथ यह भी हम सिखा रहे हैं कि किसी दूसरे वाले सेल से पूरे फ़ंक्शन को कॉपी करके उसे पेस्ट करके एडिट कैसे करते हैं। तो यहाँ पर हमने चलाया है, अगर जो 80 हो या उससे बड़ा हो तो ए ग्रेड, यदि वही सेल अगर जो बराबर हो या बड़ा हो 60 के तो उसको ग्रेड मिलना चाहिए बी। चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले टाइप कर लेते हैं बी, सेकंड की जगह हमने टाइप करा बी। यदि वही वाला सेल एड्रेस बराबर हो या बड़ा हो 40 के, तो यहाँ पर उसको ग्रेड मिलेगा सी, तो थर्ड को हम कर लेंगे सी, और यदि ऐसा नहीं है तो हम उसे देंगे एन, यानी कि नथिंग। अब एक बार दोस्तों इत्मीनान से मिला लीजिए, पुराने वाले फ़ंक्शन से आप देख लीजिए कि क्या हमने चेंज करा है, सिर्फ़ यहाँ पे वैल्यू और उसका रिज़ल्ट यहाँ पर हमने चेंज करा। फाइनली इतना टाइप करने के बाद एंटर की प्रेस कर देना है, ग्रेड निकल कर आ जाएगा। अब यहाँ पे फिल हैंडल बटन को सेलेक्ट करिए, नीचे की तरफ़ स्क्रॉल करिए, ग्रेडिंग यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो जाएगी। यहाँ पर नथिंग किसी को नहीं मिला है एन, क्योंकि कोई भी थर्ड के बाद से मतलब फेल नहीं हुआ है। अगर जो किसी को आप फेल करते हैं तो उसका रिज़ल्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे इसको देख लेते हैं 280 है, इसको 180 करते हैं तो देखिए यहाँ पर यह फेल हो गया, यहाँ पर भी फेल है और यहाँ पे एन परसेंटेज है तीस, तैंतीस से कम है। चलिए इसको हम कंट्रोल जेड करके पुरानी अवस्था में कर देते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से ग्रेड निकालना भी सीख गए और साथ ही साथ ई फ़ंक्शन की मदद से कोई भी डेटा हो किसी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग सेंटर का, उसका परसेंटेज निकालना हो, रिजल्ट, डिवीजन और ग्रेड निकालना हो तो आप आसानी से निकाल सकते हैं।